नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल Indian murgi palan पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड आपके पास है देसी मुर्गी। लेकिन आपका एक सवाल है कि सर हम बेरोजगार युवा है, दिव्यांग व्यक्ति है, वयस्क आबादी के सदस्य है, हमारे पास रोजगार का कोई साधन नहीं है, लेकिन जब हम व्यवसाय की तरफ देखते हैं तो मुर्गी पालन का व्यवसाय तो भाता है। लेकिन ऐसे में एक सवाल आता है कि एक देसी मुर्गी को बड़ा करने के लिए 6 माह का समय लगता है और उसके बाद ही उसकी हम बिक्री कर सकते हैं। लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर हम बॉयलर मुर्गियों को बड़ा करें और बेचे तो सिर्फ 1.5 माह में हमारी आमदनी हो सकती है। फिर ऐसे में देसी मुर्गियों को त्याग कर अगर हम बॉयलर मुर्गी पालन का व्यवसाय करें तो कोई दिक्कत की बात है, क्योंकि 6 माह इंतजार करने से अच्छा है कि 1.5 माह में हमारी आमदनी हो जाए। आपका कहना गलत है या नहीं मैं अभी तो नहीं कहूंगा, लेकिन इसके लिए अगर आपको जवाब चाहिए कि आपके लिए कौन सी ब्रीड सही है, आपके लिए क्या देसी मुर्गी सही है या बॉयलर मुर्गी सही है, कौन से व्यवसाय के माध्यम ने ब्रीड का चुनाव करते हुए बॉयलर मुर्गियों से आपको ज्यादा मुनाफा होगा या फिर देसी मुर्गियों से। फार्म डालने से पहले, व्यवसाय को शुरू करने से पहले क्या सही, क्या गलत, क्या ठीक, क्या बुरा जानने के लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। यदि पसंद आ जाता है तो ही इसे लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। इसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, कसौटी पर जब आप वहां पर जांच रहे हो कि बॉयलर मुर्गियों का चिकन सिर्फ 1.5 माह में बिक्री के लिए आता है, आप 100% गलत नहीं है।
आपका सवाल है कि देसी मुर्गियों का चिकन बिक्री के लिए 6 माह के बाद ही आता है, आप सही है, लेकिन दोस्तों ये सच है, लेकिन कैसा आधा अधूरा। हाँ दोस्तों, जब तक आप उसको इनकम की कसौटी पर नहीं नापेंगे तब तक आप विफल हो। इसलिए दोस्तों पूरी बात मेरी सुन लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद ही कीजिए फैसला। तो दोस्तों इसके लिए हमें एक मिसाल लेनी पड़ेगी। मिसाल होगी दोस्तों 1000 चूज़ों की, यानी 1000 मुर्गियों की। एक दिन के 1000 चूज़े हम बॉयलर के लाएंगे, एक दिन के 1000 चूज़े जो है दोस्तों हम देसी मुर्गियों के लाएंगे। ये घर पर भी आप तैयार कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पहले बात करते हैं बॉयलर का। दोस्तों एक दिन का चूज़ा बॉयलर का लाने के बाद 45वें दिन से लेकर 46 से 47वें दिन तक वो बिक्री के लिए आ जाता है। जब आप इसकी बिक्री करने की कोशिश करते हो तो दोस्तों बिक्री करते हुए एक बात यहाँ पर आपको ध्यान से सुननी पड़ेगी। बात कौन सी? कि इसका फीड का खर्चा बहुत ज़्यादा है और ये बाहरी फीड पर ही निर्भर होता है। ऐसे में बहुत सारा संशोधन किया गया, रिसर्च किया गया, तो उसके बाद देखने में आया कि 45 दिनों के बाद 1000 में से बहुत सारे चूज़े तो बड़े होने से पहले मर ही जाते हैं। लेकिन दोस्तों ठीक है, बॉयलर जितने मुर्गी पालक भाई उनसे मैंने जब बातचीत की, उनसे पूरी जानकारी इकट्ठा की, तो उनका कहना था कि मोटा मोटी पकड़ ले तो 1000 जो है तो इसमें क्या है कि बड़ा होना, फीड का खर्चा, टीकाकरण, सभी बातें अगर देख ले तो यहाँ पर 10 रुपये से लेकर 15 रुपये की आमदनी वहाँ पर एक पीस के पीछे होती है। यानी कि दोस्तों तकरीबन 1000 मुर्गियों और मुर्गे के चूज़े आप लाओगे बॉयलर के तो 45वें दिन बेचने के बाद आपके हाथ में तकरीबन मॉर्टलिटी वगैरह सब पकड़ के 15,000 का मुनाफा होता है। ऐसे 4 बैचेस आपके देसी मुर्गी की एक ब्रीड की एक बैच बिक्री के आने तक होंगे, यानी आप आसानी से दोस्तों 60,000 का मुनाफा बॉयलर मुर्गी पालन के व्यवसाय के माध्यम से 1000 की बैच के पीछे आसानी से कमा सकते हो। लेकिन उसी जगह पर अगर हम देखते हैं कि नहीं, हमें देसी मुर्गी पालन करना है, तो देखिए जहां पर बॉयलर की 4 बैचेस हो रही है वहां पर देसी मुर्गियों की सिर्फ एक बैच हो रही है। देसी मुर्गियों के एक बैच का अगर हम यहाँ पर टोटली विश्लेषण करें तो यहाँ पर 1000 चूज़े डालेंगे तो उनको बड़ा होने तक होने वाला फीड का वगैरह वगैरह खर्चा 150 तक जाता ही है। इस हिसाब से दोस्तों मुर्गी के पीछे 200 का कम से कम मुनाफा, तो मुर्गी के पीछे कम से कम 300 का मुनाफा औसतन आपको मिल सकता है। यानी दोनों की औसत निकाले तो 250 की औसत निकलती है दोस्तों। इसमें से 50 का लाभ छोड़ भी दिया तो कम से कम 200 का आपको शुद्ध मुनाफा होना तकरीबन तय मान लीजिए। इस हिसाब से देखते हो तो दोस्तों 200 के हिसाब से देखोगे तो आप बहुत ही आसान है 1000 के इस बैच के पीछे 2 लाख का मुनाफा कमाओगे। हाँ, आपको 6 माह का इंतज़ार करना पड़ेगा। अब बॉयलर के जैसे हर 1.5 माह के बाद इनकम नहीं कमा सकते हो।
लेकिन बॉयलर मुर्गी पालन का पालन पोषण करने के लिए आपको 24 घंटे निगरानी करनी पड़ती है, लेकिन वैसा देसी मुर्गियों में नहीं है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया, खान पान में आगे पीछे हो गया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन बॉयलर मुर्गी में क्या है कि एक दिन अगर एक से लेके 2-3 मुर्गियों पर भी वहाँ पर वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन आ गया तो 2-3 दिन में पूरा फार्म ही वहाँ पर डिस्ट्रॉय हो सकता है। ऐसा देसी मुर्गियों में नहीं है, क्योंकि उनके शरीर में रेजिस्टेंस पावर अपने आप होती है दोस्तों। इसका मतलब है दोस्तों कि अगर आप देखोगे तो बॉयलर मुर्गियों में कभी कभी लॉस हो सकता है, लेकिन देसी मुर्गियों के व्यवसाय में लॉस यह वर्ड डिक्शनरी में है ही नहीं। इसका मतलब है अगर आप 1000 बॉयलर चूज़ों के माध्यम से शुरुआत करते हो तो आपको 6 माह में ज़्यादा से ज़्यादा 60,000 का मुनाफा हो सकता है और लॉस होने की भी संभावना है। लेकिन देसी मुर्गियों में आप आंखें मूंद कर कम से कम 2 लाख का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। मेहनत बॉयलर में ज़्यादा, देसी मुर्गियों में कम। ज़्यादा बीमारी आने की संभावना बॉयलर में, देसी मुर्गियों में कम बीमारी आती है। बॉयलर को बहुत ज़्यादा बाहरी फीड लगता है, देसी को कुछ ज़्यादा देने की आवश्यकता नहीं है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, बॉयलर को आपको लगता होगा मार्केट है, लेकिन दोस्तों आप अपने मार्केट के मालिक बॉयलर में नहीं हो, आपको व्यापारियों पर डिपेंड रहना पड़ता है। देसी मुर्गियों में वैसे आवश्यकता नहीं, आपको जहाँ से खड़े रहोगे वहीं से लाइन शुरू हो सकती है दोस्तों, यानी कि इसमें मार्केट की कोई दिक्कत नहीं है। आज दोस्तों मार्केट में बॉयलर को कोई कंपटीशन देने वाला नहीं है, इसलिए बॉयलर की बिक्री ज़्यादा होती है। आप मुझे एक बात बताइए, जब बॉयलर के सामने देसी मुर्गी का यह मार्केट खड़ा हो जाएगा, जो कि मैं खड़ा करके दिखाऊंगा, तब सोचिए जो बॉयलर मुर्गी आप वहां पर ज़बरदस्ती 1.5 माह में इंजेक्शन लगा लगा कर बाहरी फीड दे दे कर बड़े करते हो, और वह फीड अगर वहां पर हमारे जो बच्चे कच्चे हैं उनके शरीर में जाता है दोस्तों, तो मुझे एक बात बताइए कि उनको वहाँ पर बहुत सारी बीमारियाँ होती है, उनके बाल समय से पहले ही वहाँ पर सफ़ेद होने लगते हैं, वहाँ पर शरीर पर जो है दोस्तों त्वचा जो है रूखी रूखी दिखाई देती है, उनका जो फेस होता है दोस्तों उसमें अट्रैक्शन नहीं दिखता है, उनके दांत कमज़ोर होते हैं, वहाँ पर जो है उनके बोन्स भी कमज़ोर होते हैं, यानी हड्डी में मजबूती उतनी नहीं रहती है। और ऐसे में देखिए दोस्तों, हमारे पुराने व्यक्तित्व यानी कि हमसे जो बड़े दादा दादी नाना नानी है, उनके दांत आज हमसे मजबूत है, उनके बाल हमसे ज़्यादा मजबूत है, उनकी हड्डियां हमसे ज़्यादा मजबूत है। आज हमको तो बीपी हो चुकी है, शुगर हो चुकी है, हमें नहीं जो बीमारियां सुनी नहीं वो हर बीमारी आज हमारी ज़िंदगी टैबलेट पर आ चुकी है। क्यों? तो सिर्फ बॉयलर का सेवन करने से। दोस्तों भारतवर्ष को आगे बढ़ाना है, दुनिया की महासत्ता अगर बनानी है तो दोस्तों ऐसे में बॉयलर को छोड़कर देसी मुर्गियों का भविष्य दिखाई दे रहा है। इसलिए दोस्तों आज बॉयलर क्यों टिका है तो वहाँ पर कंपटीशन में कोई दूसरा है ही नहीं। लेकिन दोस्तों मैं बॉयलर के सामने पहले तो देसी मुर्गियों को कंपटीशन के लिए लाऊंगा और हर घर देसी मुर्गी यह संकल्पना सफल करके दिखाऊंगा। इसमें दोस्तों समय लगेगा, लेकिन दोस्तों अडिग विश्वास मुझे सफलता की राह पर जो है दोस्तों मार्ग प्रशस्त 100% कर देगा। इसलिए अगर आपको सिर्फ इनकम का सोच रहे हो तो दोस्तों बॉयलर से ज़्यादा इनकम दोस्तों यहाँ पर देसी मुर्गियों में है। लेकिन देसी मुर्गियों का पालन पोषण करने से दोस्तों आप खुद का नहीं तो समाज का भी बहुत ज़्यादा लाभ कर रहे हो। आपके कारणवश भारत की अगली पीढ़ी मजबूत होगी, हड्डियां मजबूत होगी, बाल सफ़ेद नहीं होंगे। यानी कि दोस्तों आप तो वहाँ पर स्वार्थ और परमार्थ यह दोनों बातें साथ में ही कर रहे हो। ऐसे में दोस्तों आपको तो आम के आम और गुठलियों के दाम भी मिल जाएंगे। इस कारण वो दोस्तों जिस काम में आपका फ़ायदा है, समाज का फ़ायदा है, भारत का फ़ायदा है दोस्तों, ऐसा काम करने से पीछे मत हटिए। और साथ ही दोस्तों एक बात यहाँ पर ध्यान में रखिए कि बॉयलर में फ्यूचर नहीं है। बॉयलर एक कुछ समय के लिए दोस्तों आई हुई एक बात है। बॉयलर को जब देसी मुर्गियों को कंपटीशन मिलने लगेगा तो मेरी देसी मुर्गी बॉयलर को सिर्फ एक ही चुटकी में हरा देंगी, ये बात 100% तय है। इसलिए आपको इनकम कमानी है, सेटिस्फैक्शन कमाना है तो दोस्तों देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में आ जाइए, जहां पर फीड का खर्चा बहुत कम, जहां पर टीकाकरण की आवश्यकता ज़्यादा नहीं है, जहां अनुभव चाहिए नहीं है, जहां पर वहां पर असीमित मार्केट है। ऐसे व्यवसाय में आना ठीक है जिसमें स्वार्थ और परमार्थ दोनों भी रहेंगे। इसलिए दोस्तों आपको शुभकामनाएं देता हूं कि इस व्यवसाय में आइए, तरक्की कीजिए, मैं आपको सपोर्ट करता रहूंगा। इस व्यवसाय में आने के लिए बेस्ट ऑफ लक। तो दोस्तों यह था वीडियो, कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर भी कर सकते हो। रहा होगा आपका Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल Indian murgi palan पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर मुर्गी पालक भाई का और किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।